बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी। पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे कि ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन में बड़ा बदलाव लेकर आएगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है रविवार का, तारीख है 12 दिसंबर 2021, मार्गशीर्ष शुक्ल नवमी पर चंद्रमा मीन राशि और उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा दो, शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ दिशा रहेगी वायव्य। राहु काल जो रहेगा वो रहेगा शाम को चार बजकर बाईस मिनट से लेकर पाँच बजकर चालीस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा दोपहर को बारह बजकर चालीस मिनट से लेके दोपहर को दो बजकर बावन मिनट तक। इसके साथ ही आपको बता दूं, पंचक दिन रात रहेंगे। सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि रवि योग, ये दोनों योग रहेंगे सुबह सात बजकर दस मिनट से लेकर रात को बारह बजे तक। और विशेष क्या है, सूर्य पूजन है, संडे का दिन है और विशेष रूप से सूर्य पूजन किया जाएगा इस दिन। तो ऐसे में मैं आपको बता दूं कि अगर आप समय का हालात देखते हुए, समय और हालात देखते हुए किसी भी संक्रमित रोग से पीड़ित होते हैं तो उससे छुटकारा पाने का विशेष उपाय क्या है एस्ट्रोलॉजिकली, ये जानने के लिए राशिफल को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में मेष राशि वालों, आर्थिक पक्ष जो है वो मजबूत रहेगा, कारोबार में बड़ा लाभ होगा, रुके हुए बड़े काम पूरे होंगे, पारिवारिक आनंद की प्राप्ति होगी, प्रेमी गण शाम को घूमने जाएंगे। उपाय ये करें कि राजमा के दाने गंदे पानी में बहा दें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। बात करेंगे राशि नंबर दो वृष यानी कि टॉरस की। नए आय स्रोत बनेंगे, नए कारोबारी अवसर मिलेंगे, आर्थिक पक्ष जो है आपका ठीक रहेगा, धन लाभ के योग हैं, पारिवारिक माहौल अच्छा रहेगा, अधूरे काम पूरे होंगे। उपाय ये करें कि डायरी या किताब पर लाल पेन से अपना नाम लिखें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। बात करेंगे तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की। किस्मत का साथ मिलेगा, काम में मन लगेगा, व्यापार में लाभ होगा, छात्र कड़ी मेहनत करेंगे, साझेदारी में अच्छे परिणाम मिलेंगे, दाम्पत्य मधुर रहेगा। उपाय ये करें कि दलिया का सेवन करें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। मेहनत का फल मिलेगा, मेहनत रंग लाएगी, कोई बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी, प्रेमियों की शाम मज़ेदार रहेगी, दोस्तों की मदद से महत्वपूर्ण काम बनेंगे। उपाय ये करें कि कर्पूर से लाल चंदन जलाकर धूप करें। शुभ अंक आपके लिए चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला।
पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। छात्रों के करियर में उतार चढ़ाव रहेगा, थोड़ा तनाव में रहेंगे, सीनियर्स की मदद से राहत मिलेगी, खर्च में बढ़ोतरी होगी, आर्थिक स्थिति जो है वो डामाडोल रहेगी। उपाय ये करें कि पूजा घर में गुड़हल का फूल चढ़ाएं, जिसे चाइना रोज या हिबिस्कस कहते हैं। शुभ अंक आपके लिए तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। लोग कामकाज का विरोध करेंगे, घरेलू काम पर ध्यान दें, छात्रों की पढ़ाई जो है वो सामान्य रहेगी, सेहत में उतार चढ़ाव रहेगा, बुजुर्गों की सलाह लेकर काम करें। उपाय ये करें कि मस्तक पर कुमकुम से तिलक करें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की। तुला राशि वालों घरेलू काम पूरे होंगे, कारोबारी यात्रा के योग हैं, आर्थिक योजनाएं बनाएंगे, खास कामों पर ध्यान देने से लाभ होगा, परिजनों के साथ में डिनर करने जाएंगे। उपाय ये करें कि कागज़ पर लाल पेन से त्रिम लिखकर जला दें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। दूसरों के कामों में दखल अंदाजी न दें, हर फैसला लेते समय बड़ों की सलाह ज़रूर लें, कारोबारी कारोबार के राज जो हैं किसी से साझा ना करें, घरेलू कामों में व्यस्तता रहेगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब बच्चे को अंजीर दान करें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफ़ेद। बात करेंगे नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। मित्र की आर्थिक मदद, मित्र से आर्थिक मदद लेंगे, लोग व्यवहार से खुश होंगे, नए लोगों से संपर्क होगा, रिश्तेदारों से संबंध ठीक बनेंगे, संतान की तरक्की से खुश रहेंगे। उपाय ये करें कि कलाई पर लाल धागा बांधें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की। रिश्तों में सकारात्मकता आएगी, कोई अच्छी पारिवारिक खबर मिलेगी, पारिवारिक सामंजस्य बनेगा, कारोबार में आगे बढ़ने के शानदार अवसर मिलेंगे। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में खजूर चढ़ाएं। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। घरेलू काम में व्यस्तता रहेगी, जरूरी कामों में रुकावट आएगी, धैर्य रखें, उलझने हल होंगी, पारिवारिक उत्साह रहेगा, दोस्तों की मदद से रुके हुए काम बनेंगे। उपाय ये करें कि किसी वृद्ध भिखारी को, बूढ़े भिखारी को दान दक्षिणा दें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। पुराने काम आसानी से पूरे होंगे, आर्थिक पक्ष आपका मजबूत रहेगा, रिश्तेदारों से मदद की मदद करेंगे, छात्र पढ़ाई में सीनियर्स की मदद देंगे, स्वास्थ्य में सुधार आएगा। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्र पर लाल गुलाब चढ़ाएं। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो संक्रमित रोगों से मुक्ति दिलाएगा, इन्फेक्शन से मुक्ति दिलाएगा। क्या करेंगे आप? देखिए संडे का दिन है, विशेष दिन है, तो सूर्य पर सूखे आंवले चढ़ाएं। आंवला जो होता है विटामिन सी का सबसे रिचेस्ट सोर्स में से एक सोर्स है, तो सूखे आंवला जो है वो सूर्य पर चढ़ाएं और जो चढ़े हुए सूखा आंवला है उसका रोज सेवन करें और एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम भास्कराय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको संक्रमित रोगों से निश्चित। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें Astro Tak. इजाज़त दीजिए इस उम्मीद के साथ कि हम सभी का आने वाला भविष्य सुखद, सुंदर और स्वर्णिम हो। नमस्कार, नमः शिवाय।